Hello everyone, myself Deepika Arora from hashtag bcpskv classes. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे class nine chapter twelve Heron's formula के बारे में। तो देखते हैं Heron's Formula होता क्या है। सपोज हमारे पास एक राइट एंगल ट्राइंगल है। राइट एंगल ट्राइंगल का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है, area equal to one by two into base into height. ये हमारा राइट एंगल का होता है। और हाँ, सपोज हमारे पास इक्विलेटरल ट्राइंगल है। इक्विलेटरल ट्राइंगल का एरिया क्या होता है, root three by four side का स्क्वायर। साइड यहाँ पे मैंने ए ले रखी है और इक्विलेटरल ट्राइंगल में सारी जो साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं। अब सपोज Heron's Formula की हम बात कर रहे हैं, जैसा नाम है वैसा ही इसका काम है। हीरोन्स का मतलब क्या है, एक हीरो की तरह काम करता है जो कि सारे किसी भी ट्राइंगल का फॉर्मूला अगर आप एरिया फाइंड करना चाहते हैं तो आप Heron's Formula से कर सकते हैं। सपोज हमें बेस इंटू हाइट नहीं दिया हुआ और इक्विलेटरल ट्राइंगल भी नहीं है, हमारे पास स्केलन ट्राइंगल है। स्केलन ट्राइंगल में क्या होता है, सारी जो साइड्स होती हैं वो बिल्कुल अलग गिवन होती हैं। तो हमारे पास जो एरिया होता है, सपोज हम यहाँ पे ऐसे ले लेते हैं, ये ट्राइंगल हो गया हमारे पास। सपोज ये थ्री है, ये सिक्स है और ये सेवन है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एरिया कैसे फाइंड करेंगे, area by Heron's formula. Heron's formula क्या होता है, S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो ये होता है Heron's Formula. अब एस क्या है इसमें, एस है हमारे पास सेमी पैरामीटर, हिंदी में कहते हैं अर्ध परिमाप, सेमी पैरामीटर। देखिए सेमी पैरामीटर का मतलब क्या होगा हमारे पास, पैरीमीटर का हाफ, पैरीमीटर का हाफ कर देंगे। और पैरीमीटर क्या होता है ट्राइंगल का, sum of all side. Three sides होती हैं ट्राइंगल की और तीनों को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पैरीमीटर आ जाएगा, सेमी पैरामीटर आ जाएगा हमारे पास, अपॉन में टू कर देंगे। और एक काम करते हैं, इसको मैं नाम दे देती हूँ ए, इसको बी, इसको सी। हम किसी को भी कोई भी नाम दे सकते हैं। तो S equal to semi perimeter में क्या लिख सकती हूँ, A plus B plus C upon में टू, ये लिख सकते हैं यहाँ पर। जब मेरे पास एस फाइंड हो गया, देखो ए की वैल्यू कितनी है थ्री, बी की वैल्यू कितनी है सिक्स और सी की वैल्यू हमने क्या ली थी सेवन अपॉन में टू। सिक्स और सेवन हो जाएंगे थर्टीन, थर्टीन और थ्री सिक्सटीन, सिक्सटीन अपॉन में टू हमारे पास कितना हो जाएगा, कैंसिल करेंगे एट आ जाएगा। तो एस की वैल्यू यानी सेमी पैरामीटर हमारे पास आ गया एट।
राइट। अब क्या करेंगे, बाय Heron's Formula जो हमने ये ट्राइंगल बनाया था ना, इसका एरिया फाइंड कर लेंगे। तो हम लिखते हैं area of the triangle by Heron's formula. Formula क्या है हमारे पास, लिख लेते हैं एक बार। S, S minus A, S minus B और S minus C. A B C हमने क्या ली थी, ट्राइंगल की साइड, और एस हम की वैल्यू हमने अब फाइंड कर ली है। एस की वैल्यू कितनी आई है, एट, एट माइनस ए की वैल्यू हमारे पास कितनी गिवन है, थ्री, बी की वैल्यू कितनी है सिक्स और सी की वैल्यू हमारे पास कितनी गिवन है सेवन। इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाएगा एट। अब इन दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है तो इंटू का साइन हो जाए, यानी कि मल्टीप्लाई का। एट में से थ्री गया फाइव, मल्टीप्लाई एट में से सिक्स गया टू, एट में से सेवन गया वन। इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए एट को मैं क्या लिख सकती हूँ, two into two into two, two two the four, four two the eight, और ये वाला फाइव एज इट इज ऐसे, क्योंकि इसके फैक्टर नहीं हो सकते, टू के भी नहीं हो सकते, टू भी एज इट इज ऐसे और वन भी एज इट इज ऐसे। अब पेयर बनाते हैं। देखिए ये वाला इसका पेयर बन जाएगा टू टू का, और इन दोनों का पेयर बन जाएगा। ये जो पेयर बना है इसमें से एक टू बाहर ले लेंगे, ये वाला जो पेयर बना है इसमें से एक टू बाहर ले लेंगे, और रूट में हमारे पास जो बचेगा उसे रूट में ही रखेंगे। वन को हम रखते हैं, वन का रूट क्या होगा, वन होगा, और वन फाइव से जब मल्टीप्लाई होगी तो क्या हो जाएगा, रूट फाइव। तो टू टू द फोर हो गया और रूट फाइव, तो हमारे पास एरिया ऑफ द ट्राइंगल क्या हो गया, फोर रूट फाइव। तो इस मेथड से हम Heron's Formula के द्वारा हम कोई भी ट्राइंगल है जिसका एरिया हम निकालना चाहते हैं वो फाइंड कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। If you have any doubt, any query, please comment below in the comment section. Video अच्छा लगे तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि लेटेस्ट आने वाले नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पे मिल जाए। तब तक के लिए बाय बाय।